रेलवे की तरफ से एक नई अपडेट जारी की गई है, जिसके अनुसार कामाख्या रेलवे स्टेशन से दिल्ली के बीच एक नई ट्रेन का संचालन शुरू होने जा रहा है और इस ट्रेन का पूरा जानकारी इस वीडियो अपडेट में हम आपको देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का यह लेटेस्ट वीडियो अपडेट। यह ट्रेन कामाख्या से आनंद विहार के बीच चलेगी। खास बात यह होगी कि यह ट्रेन बिहार के रास्ते चलेगी। ऐसे में भारतीय रेलवे की ओर से इस ट्रेन को बरौनी कटिहार रेलखंड के रास्ते चलाया जाएगा। यह एक स्पेशल साप्ताहिक स्पेशल ट्रेन होगी जो कि कामाख्या से आनंद विहार के बीच चलने जा रही है। यह ट्रेन प्रत्येक शुक्रवार को कामाख्या से प्रस्थान करेगी। वहीं प्रत्येक रविवार को यह ट्रेन आनंद विहार टर्मिनल से रवाना की जाएगी। इस ट्रेन में सुविधाओं के तौर पर जनरल के दो कोच, स्लीपर के चार कोच सहित थर्ड टायर एसी के पाँच कोच, इकोनॉमी श्रेणी के पाँच कोच और सेकेंड टायर एसी के दो कोच सहित दिव्यांग और फर्स्ट टायर एसी के एक एक कोच लगे रहेंगे। कुल मिलाकर 22 कोच का सुविधा इस ट्रेन में रेलवे दे रही है। दूसरी खास बात यह रहेगी कि इस ट्रेन का संचालन शुरू होने के बाद यह ट्रेन जुलाई महीने तक इस ट्रेन का सुविधा पैसेंजरों को मिलेगा। नौगछिया रेलवे स्टेशन के रास्ते यह ट्रेन चलेगी और ऐसे में कामाख्या से आनंद विहार जाने वाली यह ट्रेन दोपहर बारह बजकर पाँच मिनट पर शनिवार को नौगछिया रेलवे स्टेशन आएगी। आनंद विहार रेलवे स्टेशन से कामाख्या जाने वाली यह ट्रेन प्रत्येक सोमवार को बारह बजकर पैंतीस मिनट पर दूसरे दिशा में नौगछिया आएगी। ऐसे में इस ट्रेन का संचालन शुरू होने जा रहा है, जो कि बड़ी अपडेट है। आने वाले नए ट्रेनों के लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताएं।